दोस्तों सैकंड हैंड ट्रैक्टर्स लेने के लिए किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए आज की इस वीडियो में पता चलने वाला हूं। तो अगर आप इस वीडियो में पहली बार देख रहे हैं, चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। इसी तरह का सेकंड हैंड गाड़ियों का वीडियो हमारे चैनल के थ्रू देखने को मिलेगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं, स्क्रीन में लेकर चलते हैं आपको। तो दोस्तों सबसे पहले आपको तो ट्रैक्टर्स का चारों ओर भावर घूम के देखना होगा। सबसे पहले चारों भावर घूम के देख लीजिएगा कि कैसा है कंडीशंस। तो इम्पोर्टेंट बात यह है कि सबसे पहले आप ट्रैक्टर्स का कलर देखिए कि जैसे ट्रैक्टर्स ब्लू कलर में है या फिर रेड कलर में है, और भी कलर्स आते हैं जैसे मैसी है रेड कलर में आ जाता है आजकल, सोनालिका है ब्लू में आता है, फार्म ट्रैक भी ब्लू वगैरह, एच एम टी जैसे H M T power track भी आता है येलो कलर में। तो जिस ट्रैक्टर्स का भी कलर है उस कलर को देखिएगा कि उसमें डेंटिंग पेंटिंग हुआ है नहीं। पुरानी मॉडल्स का रहता है तो उसमें आपको इतना है कि स्केच वगैरह मिलेगा, कलर भी फैट हो जाता है। तो सबसे पहले यही देखना कि कलर उसमें कलर करवाया गया है कि नहीं करवाया गया है। तो चारों राउंड होके देखिएगा। साथ ही में आपको इस स्क्रीन में देखिए कि कैसा है ये। और ये ट्रैक्टर्स का सबसे पहले जैसे कि कलर आप किसान भाइयों के थ्रू ही डायरेक्ट ले रहे हैं तो उसमें ज़्यादा कुछ फॉल्ट नहीं रहेगा। तो आपको ध्यान ये देना है कि ट्रैक्टर सबसे पहले कलर देखिएगा सभी साइड से कि जैसे कि कलर रेड कलर का है तो पूरा सभी जगह रेड कलर है कि नहीं, ये बात पहले ध्यान देख लेना, ये रही पहली बात। और सेकंड में आपको क्या करना होगा, सेकंड में ये है कि सबसे महंगी क्या होती है ट्रैक्टर्स में, टायर्स। अगर चारों टायर्स ख़राब हैं तो करीबन आपका एक लाख तक तो टायर में ही चले जाएगा, क्योंकि ट्रैक्टर्स के टायर बहुत ही महंगे आते हैं। ट्रैक्टर्स अगर आप सैकंड हैंड ट्रैक्टर्स ले रहे हैं तो सबसे ज़्यादा तो आपको टायर में ही खर्चा करना पड़ जाएगा। तो यही बात आपको पहले ध्यान देना होगा। टायर का कंडीशंस देख लेना चारों साइड से कि यह अगर साल भर भी चलने लायक नहीं है तो वह ट्रैक्टर्स कुछ काम का नहीं है। यही बात पहले ध्यान देना कि सैकंड हैंड ट्रैक्टर्स में यही होता है कि टायर बहुत महंगे होते हैं। आप कहीं भी पता कर लेना कि टायर्स, और साथ ही आप गूगल में सर्च कर लीजिए कि टायर का प्राइस क्या चल रहा है। और ये अगर आपका ट्रैक्टर ही सही नहीं रहेगा तो आप नांगर वगैरह ये सब कहाँ से यूज़ कर पाओगे, ट्रैक्टर रनिंग रहेगा तभी ये काम का है। तो ये थी दूसरी बात कि आप सबसे पहले टायर का कंडीशन देख लेना। और टायरों में भी कलर होता है बीच में, टायरों के बीच में जो कलर होता है वो भी देख लेना। साथ ही मैंने जैसे कि फर्स्ट पहली बार में बताया कि आप कलर्स पहले देखना होगा ट्रैक्टर्स का, तो ये ज़रूर देख लीजिएगा। और दूसरा मैंने बताया आपको कि आप चारों टायर देख लेना कंडीशंस कैसा है। और साथ ही आप ये भी ध्यान रखना तीसरा कि आपका जैसे आप ट्रैक्टर्स चलाते हैं तो ऊपर का जो छत रहता है लगे रहता है, जिस कलर में हरा कलर अलग अलग कलर का लगे रहता है तो वो भी सही है कि नहीं है कि। तो उससे एक और बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप सैकंड हैंड ट्रैक्टर, कई लोग भाई लोगों का बजट ये होता है कि ये एक लाख डेढ़ लाख में ट्रैक्टर्स चाहिए होता है, तो आपको नीचे मॉडल में भी मिल रहा है, जैसे कि अभी के डेट में आपको नीचे मॉडल में कम बजट में लेना है तो एक लाख के पहले ही ले लीजिए। और उसमें कई लोग का ये रहता है किसान भाई कि इसमें हम अपने हिसाब से इसमें ट्रैक्टर्स को खर्चा करके बनाएंगे, तो ये भी एक अच्छा है कि आप एक लाख एक लाख डेढ़ लाख तक ट्रैक्टर ले लीजिए और उसमें एक लाख खर्चा करके अच्छे कंडीशन में बना लीजिए। या फिर आपको अच्छा ही लेना है तो दो से ढाई लाख में अच्छी ट्रैक्टर्स ले लीजिए। आप आजकल क्या है, दो ढाई लाख तीन लाख में ही अच्छी ट्रैक्टर्स आ जाता है। कई डीलर लोग ऐसे रहते हैं कि थोड़ा बहुत महंगा रहता है, उनको भी कमाना होता है, इसलिए। तो अभी इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि ये भी अभी बता दिया। तीसरा पॉइंट ये है कि आपको सबसे पहले अगर ये ट्रैक्टर्स में इंजन में काम है कि नहीं कैसे पता करना है तो मैं बताऊं। तो सबसे पहले ये तीसरी बात यह है कि आपको ऑयल का चेक कर लेना। आपको साइड में ऑयल का स्क्रीन में भी देखने को मिलेगा, आपको ऑयल का देखिए सन में निकाल के देखना घुमाकर, अगर वो ऑयल का निकालोगे तो उसमें धुआं निकलता है। अगर धुआं निकला तो आप समझ लीजिए कि इसमें इंजन में ज़रूर काम है। थोड़ा गरम गरम जैसे अगर आप वो ऑयल टाइमिंग में चेंज करा रहा है, जिस ट्रैक्टर से ने भी जितने दिनों का किया ट्रैक्टर यूज़ किया होगा वह टाइमिंग में, जैसे कि टाइमिंग में ही ऑयल चेंज कराता होगा तो उसमें ट्रैक्टर्स में ज़्यादा काम नहीं रहता है। और साथ ही दूसरी बात, अगर आपको इंजन में काम पता करना है तो क्या है, ट्रैक्टर को स्टार्ट कीजिए फर्स्ट गियर में और फुल स्पीड में कीजिए, जिससे क्या है सामने जो धुआं निकलता है उसमें भी पता चलेगा, स्क्रीन में देखने को मिलेगा। मैं वहाँ स्टार्ट करने तो मेरे को नहीं आता था, तो भाई को भी नहीं आता, उसके ड्राइवर चलाते थे, इसलिए मैं वहाँ बताने की कोशिश करता हूँ आपको कि अगर आप जब भी लेने जाएंगे तो सबसे स्टार्टिंग क्या आपको रनिंग करके भी देखना पड़ेगा ट्रैक्टर्स को, कम से कम एक किलोमीटर तक चला के देखिए उसमें क्या धुआं निकलता है कि नहीं है। नॉर्मल धुआं तो निकलता ही है ट्रैक्टर्स में, लेकिन आपको फर्स्ट गियर में फुल स्पीड में करना, आगे बढ़ने की कोशिश करेगा ट्रैक्टर, उसमें क्या है धुआं अगर निकल रहा है, या फिर चौथे गियर में करके देखना, उसमें अगर आपको धुआं निकल रहा है तो ट्रैक्टर्स में इंजन में काम है और थोड़ा बहुत आवाज़ें भी करने लगता है ट्रैक्टर्स का आवाज़ तो रहता ही है साथ ही। और ये देखना कि सबसे इम्पोर्टेंट बात चौथा और ये है कि इंजन गर्म हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये देख लीजिएगा साथ ही आप टच करके। और पांचवी बात ये बताने वाला हूँ आपको, ये भी बहुत अच्छी बात है तो ये ध्यान से सुनिएगा और बिना स्किप किए पूरा देखना। इसमें क्या है, कहाँ से कहीं से लीकेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये इस बात को ध्यान में रखना। कि इस भाई का ट्रैक्टर अभी मैं आपको स्क्रीन में जो दिखा रहा हूँ उसमें कई जगह से लीकेज है। तो यही है कि मैं इसी को देख के मेरे को ये ध्यान आया कि चलो यह वीडियो बना दिया जाए कि क्या बहुत लोगों को ज़रूरत रहता है कि कैसे ट्रैक्टर्स लेना है, तो कहीं से लीकेज ना हो, क्या आप लेने के बाद खर्चा करते रह जाओगे तो कोई मतलब नहीं है। लीकेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है इस बात का ध्यान देना और पूरा ध्यान से देखिएगा कि क्या है कि कहाँ से लीकेज, बहुत जगह लीकेज होता है। नीचे देखिए अगर आप ऊपर टंकी है और साथ ही आप कूलिंग का भी रहता है, कूलिंग को भी देख लेना कि कूलिंग क्या होता है। वहाँ कूलिंग से ही ट्रैक्टर ठंडा रहता है नॉर्मल, मतलब इंजन को ठंडा करने के लिए कूलिंग का रहता है जो ग्रीन कलर में रहता है, उसका ऑयल जो आता है तो उसको भी देख लेना, आपको ऊपर का बोनट खोल के देखने को मिल जाएगा। उसके बाद है पांचवी बात। पांचवी बात यह है कि ट्रैक्टर्स तो ऐसी चलेगी ही नहीं, तो ट्रैक्टर्स को चलाने के पहले आपको बैटरी चाहिए, तो बैटरी कैसा है, बैटरी का कंडीशंस कैसा है। बैटरी भी आजकल महंगे हो चुके हैं, एक्साइड का ही बैटरी लेने जाओगे तो इसमें बड़ा बैटरी लगता है, ट्रैक्टर्स में तो बहुत ही महंगा आता है। तो आपको पता करना ही होगा कि कई लोगों का साइड में दिया रहता है, साइड में पैकिंग के लगे हुए रहता है बैटरी, कई लोग बोनट खोलोगे तो सामने में रखा होता है, तो उसको देख लीजिएगा कि बैटरी का कंडीशंस कैसा है, पानी वगैरह बैटरी में पानी सही है कि नहीं है, कि सूखी बैटरी है, कौन सी बैटरी है, पूरा देख लेना। या फिर आप लेने भी जा रहे हो तो किसी एक मिस्त्री वगैरह को साथ में लेके चले जाओ कि कैसा है कंडीशंस ट्रैक्टर्स का, वो साथ में देख लेगा। और रही बात ये है, आपको छठवीं बात मैं ये बता दूं कि वहाँ का पूरा पेपर वेपर कंप्लीट है कि नहीं, ये भी देख लेना होगा। क्या है, ट्रैक्टर्स लेने के पहले ले लिए है उसके बाद आप भटक रहे हैं पेपर के लिए, तो ये भी एक गलत है। तो आप पूरा उसका कंडीशंस भी देख लेना कि क्या है, पेपर वगैरह कंप्लीट है और फाइनेंस की सुविधा दे रहे हैं तो कितना महंगा पड़ रहा है, क्या है, ये सब बात आप ध्यान रखना। तो क्या, और सबसे इम्पोर्टेंट ये भी बात है, आपको सातवीं बात ये ध्यान रखिएगा कि इंजन खुला है कि नहीं खुला है एक भी बार ये भी देख लेना। अगर आपका इंजन काम भी आ रहा है तो उसके बाद पहले इंजन खुला है कि नहीं खुला है। जैसे कि जिस कलर में होता है, जैसे रेड कलर का ट्रैक्टर्स है तो उसमें रेड कलर का रबड़ का वो लगे रहता है, उसके बाद रबड़ लगे रहता है। अगर इंजन में काम आ गया है तो ग्रीन कलर का लगे रहेगा, आप ये ध्यान दीजिएगा। अगर इंजन में काम आया है, काम करवाया गया है तो उसमें ग्रीन कलर का लग जा रहता है। तो यही बात इंपॉर्टेंट बात यही थी कि ट्रैक्टर्स लेने के पहले क्या-क्या बात को ध्यान में रखना चाहिए। तो आज का वीडियो यही, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यह वीडियो कैसा लगा आपको।